अगर कोई पार्टी अपने आपको इस एक के अंदर रेइस्टर कराना चाहती है तो उन दोनों पार्टी को एक फ़र्म भढ़ना पड़ेगा जो कि सेकेंड स्पेशल मेरेज एक्ट में प्रिस्क्राइब है और उस फ़र्म को समीट करना पड़ेगा उस डिस्टिक के मेरेज मेरेज रेइस्टरेशन का सार्टिफेकर दिया उसके डिस्टिक में सार्टिफेकर देने से पहले कोई पार्टी टूदी मेरेज नहीं रहती थी इस केसे मेरेज वाइड मानी जाएगी